ओम सिरी गनेशा नमा दोश्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोश्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक फरवरी गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही हैं कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महतपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिसानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तो समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती हैं बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहुनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परन्तु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड ताएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदसें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बाहरी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभाव ना है परिवार के व्यक्ती आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहें तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिकर करने की आवश्यक्ता नहीं हैं किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओर भी मिलन अकेले ना लें बलकी टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों वेवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर पैणाम हासिल आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किसी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबं कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के भिलका आप उप्योग करें दोस्तो नोकरी करने वाले जात्तकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदायक दिन रहने वाला है दोस्तो नोकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से खान पान में सेयम रखें वेवेस्तित दिन्चरिया रखने की आज आवश रकता है स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखन के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिसे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हर्य विश्नुजी का इसमरन करते हुए किसी बुजुर्ग ब्रहमन को भोजन अवश्य कराएं और अपनी श्रद्धानुसार कुछ दान दक्षणा भी अवश्य करें और अपनी मनीमन मनो काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री हर्य विश्नुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करें जो भी आपके जीवन में परेशाने चल लगी हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपकी समस्त मनो कामने जल्द ही पूर्ण होंगी और आपके शभी कार रहे भहुत यासनी से भगवान श्री हरी विश्नुजी के अशिरवाद से बंते चले जाएंगे दोस्तों जो एफड़न देवाद